नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं खास रिपोर्ट। उत्तराखंड के किसानों के लिए तीन लाख का ब्याज मुफ्त ऋण वितरण शुरू हो गया है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने रेसकोर्स स्थित बन्नू स्कूल परिसर से इस योजना का शुभारंभ किया। योजना के तहत पच्चीस हजार किसानों को खेती किसानी के साथ ही मत्स्य पालन, जड़ी बूटी, मुर्गी पालन, मौन पालन के लिए ऋण दिया गया। बता दें प्रदेश भर में 100 स्थानों पर एक साथ ऋण वितरण कार्यक्रम किया गया। दीनदयाल उपाध्याय सहकारिता किसान कल्याण योजना के अलावा कार्यक्रम में प्रदेश की 200 बहुउद्देशीय कृषि ऋण सहकारी समितियों को कंप्यूटराइजेशन के लिए हार्डवेयर भी वितरित किए गए। साथ ही सहकारी समितियों के कंप्यूटराइजेशन पर लगभग 40 करोड़ की राशि दी गई है। इसमें 25 प्रतिशत धनराशि राज्य सरकार के माध्यम से दी गई। दरअसल मार्च 2021 तक प्रदेश की सभी सहकारी समितियों का कंप्यूटरीकरण करने का लक्ष्य रखा गया है। उत्तराखंड देश का पहला ऐसा राज्य है जहां प्रदेश की सभी बहुउद्देशीय कृषि ऋण सहकारी समितियां कंप्यूटरीकृत होंगी।
आज हमने 107 ग्रोथ सेंटर अपने राज्य में स्वीकृत किए हैं और इसमें मछली के भी ग्रोथ सेंटर हैं, मुर्गी पालन के भी ग्रोथ सेंटर हैं, अनाज को प्रोसेस करने के भी सेंटर हैं, इसमें बिजली के लैंप बनाने के जो एलईडी लैंप हम बनाते हैं उसके भी हमने ग्रोथ सेंटर बनाए हैं, अचार के भी ग्रोथ सेंटर हैं, तमाम तरह के कुछ फॉरेस्ट पर आधारित ग्रोथ सेंटर हैं। हम आज अपने किसानों की जेब में केवल पैसा, उसके लिए उनको बताया भी कि आपको क्या करना है, और हम आज ग्रोथ सेंटर के माध्यम से गांवों की लाइफ को बदलने का काम कर रहे हैं।
वहीं मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि किसानों से जो वादे किए हैं उन्हें सरकार पूरा कर रही है। प्रदेश के किसानों ने भी सरकार की अपेक्षाओं को पूरा करने का काम किया है और 2017 में सरकार ने किसानों को दो प्रतिशत ब्याज पर एक लाख रुपए का ऋण दिया था। सरकार ने ये बात भी कही थी कि योजना के अच्छे परिणाम सामने आने पर सरकार ब्याज मुफ्त ऋण देने का फैसला लेगी।
हमने आज अपने गांव के छोटे-छोटे गांवों के लिए रोजगार के लिए मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना 25 किलोवाट तक का सोलर का प्रोजेक्ट लगाइए और आपको उसको खरीदने का काम राज्य सरकार करेगी। उसके रेट भी साढ़े चार रुपए प्रति यूनिट, ये हमने उसके भी रेट निर्धारित किए हैं। और जब उसका उपयोग करेंगे आपको चिट्ठी लिखने की जरूरत नहीं है कि मेरा पैसा दे दीजिए, पहली तारीख को आपके अकाउंट में अपने आप पैसा आ जाएगा। जो बैंक से आपने कर्जा लिया उतना बैंक में चला जाएगा और जो आपका पैसा है वो आपके अकाउंट में सीधा ट्रांसफर हो जाएगा और उसमें एक तारीख से दो तारीख नहीं होगी। ये आज हमने अपने, अपने गांव के लोगों के लिए किया है।
इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही, लेकिन आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।